हेलो दोस्तों, नमस्कार। smkc चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले कुछ डिफरेंट शेयर से रिलेटेड जो कि मुझे कमेंट सेक्शन में पूछे जाते हैं। तो कमेंट सेक्शन में मैं देखा जाए तो बहुत सारे शेयर्स होते हैं ऑब्वियसली, बट कुछ शेयर्स ऐसे हैं जो कि मैंने आप लोगों को रिकमेंड नहीं किए, बट वो फंडामेंटली स्ट्रांग भी है। बट ये मैं आप लोगों को कहना चाहूँगा, अभी तो मार्केट तो डाउन है, अच्छे अच्छे शेयर्स, मतलब अगर आप एनएससी के भी टॉप टेन स्टॉक्स देखोगे Stock Market के, वो भी अपने करंट वैल्यू से या फिर हम लोग कह सकते हैं जो उनका टॉप हाई था फिफ्टी टू वीक हाई, उससे भी वो बीस तीस परसेंट डाउन है। तो अच्छे अच्छे शेयर अगर पिट चुके हैं तो सारे शेयर्स पिटेंगे ही। बट कुछ लोग जो कमेंट सेक्शन में पूछ रहे हैं क्या इस शेयर से एग्जिट हो जाए, मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पे कुछ शेयर्स है जिनसे आप लोगों ने एग्जिट नहीं होना चाहिए, मतलब लॉस में आप लोगों ने एग्जिट नहीं होना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है, क्योंकि वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर्स है। तो ऐसे कौन से शेयर है जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताने वाला हूँ, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। अगर आप चाहो तो एग्जिट हो सकते हो, वो आपका खुद का डिसीजन रहेगा। बट मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक्स फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, यहाँ पे फ्रेश बाइंग चाहे तो मत कर लेना, बट येस यहाँ पे लॉस में एग्जिट हो जाना ये बेवकूफ़ी हो सकती है। आप चाहो तो उनको लंबी अवधि के लिए छोड़ दो, कभी ना कभी वो आप लोगों को आपके प्राइस के ऊपर आते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, कौन से स्टॉक्स है उनके ऊपर हम लोग आ जाते हैं, बट उससे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा, जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्क्रीन के ऊपर दो वीडियोस यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिए। एक है तीन सौ बीस रुपये का dividend डिक्लेयर करने वाला शेयर, एंड उसी के साथ साथ एक ऐसा शेयर जहाँ पे अगर आप लोगों ने निवेश करना है तो दस बार सोचना चाहिए। ऐसे लिस्ट बताइए मैंने कुछ शेयर्स की, अगर आप चाहो तो कर सकते हो, बट ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है जहाँ पे अगर आप निवेश करोगे तो बहुत ही ज़बरदस्त फंस भी सकते हो। सो ऐसे दो वीडियोस यहाँ पे मैंने अपलोड कर दिए, अगर वीडियो नहीं मिले होंगे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक प्रोवाइड कर रहा हूँ, आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों, हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं, वीडियो को कंटिन्यू कर लेते हैं। तो सबसे पहले जो मुझे क्वेश्चन पूछा जा रहा है टाइटन कंपनी, यस दोस्तों टाइटन कंपनी बहुत सारे लोगों ने सवाल पूछा है, मुझे पता है इस ये सवाल क्यों पूछा गया है, क्योंकि पिछले क्वार्टर का जो शेयर होल्डिंग पैटर्न का जो रिजल्ट आया था वहाँ पे हम लोगों को एक पता चला कि राकेश झुनझुनवाला राकेश झुनझुनवाला सर ने क्या किया, अपने टाइटन के एक करोड़ से ज़्यादा के शेयर उन्होंने Profit booking की है। सो उसके बाद बहुत सारे रिटेल निवेशकों के दिल में यही सवाल बार बार पूछे जा रहे हैं, वो मुझे भी कमेंट सेक्शन में पूछे जा रहे हैं, क्या टाइटन कंपनी अभी खराब हो चुकी है, क्या एग्जिट कर लेना चाहिए। सो देखिए दोस्तों, मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से तो आपको बताना चाहूँगा, आप चाहो तो उसको पकड़ सकते हो या फिर छोड़ सकते हो। राकेश झुनझुनवाला सर जी ने इससे पहले भी टाइटन में बहुत बार Profit booking की है एंड उसके बाद वो शेयर लगभग तेरह सौ तक भी भाग चुका था। मतलब उन्होंने नौ सौ रुपये में Profit booking की थी, उसके बाद तेरह सौ तक मतलब चार सौ रुपया भी जंप दिखाया था। उसके बाद वापस उन्होंने खुद बारह सौ के ऊपर अपना स्टेक वापस यहाँ पे बढ़ा दिया था, पाँच सौ करोड़ तक की इन्वेस्टमेंट वापस कर दी थी। सो वापस कह रहा हूँ कि वो खुद उनका डिसीजन होता है, उनकी खुद की एनालिसिस होती है, सो वैसा वो बिहेव करते हैं। सो मैं भी आप लोगों को यही कहना चाहूँगा कि आपकी खुद की एनालिसिस होनी चाहिए। जो क्वेश्चन आप लोगों ने पूछा था कि राकेश झुनझुनवाला सर एग्जिट कर रहे हैं इसलिए हम भी एग्जिट हो जाए, तो मुझे लगता है ये गलत डिसीजन है। एंड कुछ लोगों ने इसको लिया है ग्यारह सौ पे, बारह सौ पे लिया है एंड आज वो चल रहा है नाइन थर्टी के यहाँ पे। मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने यहाँ पे इस कंपनी को लॉस में निकालना नहीं चाहिए, क्योंकि टाइटन में लॉस होना लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में ये अच्छी बात नहीं है। सो लॉन्ग टर्म के हिसाब से ये कंपनी बहुत ही ज़बरदस्त है, फंडामेंटली स्ट्रांग है। आप सभी लोगों को पता है सिर्फ एक बिजनेस नहीं है, इनके मल्टीपर्पज़ बिजनेस है। तनिष्क ब्रांड आप लोगों ने सुना होगा, वो भी टाइटन का है। टाइटन आप सभी लोगों को पता है फास्ट ट्रैक है, टाइटन के वॉचेस रहते हैं, बेल्ट्स बनाती है कंपनी है, बहुत सारे अलग-अलग इनके बिजनेस है। अगर आप विकीपीडिया के ऊपर भी जाके देखोगे ये कौन-कौन से बिजनेस में इनका एंगेजमेंट है, तो आप सभी लोगों को ये समझ में आ जाएगा। सो कंपनी बुरी नहीं है, फिलहाल तो हम लोग को गिरावट वैसे भी देखने को मिली है। एंड चलिए गिरावट देख लेते हैं कि कितनी बड़ी गिरावट है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये जो गिरावट है अभी तक परसेंटेज वाइज अगर मैं कैलकुलेट करके देखूँ एग्जैक्टली तो वो आती है लगभग तीस परसेंट के आसपास। यस दोस्तों, तीस परसेंट के आसपास हम लोगों को यहाँ पे ये गिरावट देखने को मिल रही है। सो तीस परसेंट की गिरावट तो अभी हर एक किसी बड़े-बड़े शेयर में हम लोग को देखने को मिल रही है। निफ्टी फिफ्टी का ये स्टॉक है। सो मुझे ऐसा लगता है, मैं वापस कह रहा हूँ, अगर आपको लगता है एग्जिट होना तो आप हो सकते हो, मैं आपको रोक नहीं सकता। बट मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं आपकी जगह पे होता तो ऐसी कंपनी को मैं लॉस में नहीं निकालता जो कि इतनी फंडामेंटल स्ट्रांग देखने को मिल रही है। अगर राकेश झुनझुनवाला सर को, जो आप लोग पूछ रहे थे इसलिए मैं बता रहा हूँ कि राकेश झुनझुनवाला सर को पता होगा सर कि कुछ तो बड़ा गड़बड़ होने वाला है, इसलिए वो एग्जिट हुए। अगर उनको एग्जिट होना होता तो वो सारे के सारे शेयर निकाल लेते। सिर्फ उन्होंने अपनी पार्शल Profit booking की है जो कि उन्होंने इससे पहले भी चार से पाँच बार की हुई है। सो यही मैं आप लोगों को इतना ही सलाह देना चाहूँगा, यही चीज़ों को रेफरेंस देना चाहूँगा। आप चाहो तो इनको फॉलो कर सकते हो, बट मुझे ऐसा लगता है कि टाइटन कंपनी को आपने लॉस में निकालना नहीं चाहिए। अगर आप पाँच साल का भी चार्ट पैटर्न देखो तो पाँच साल में भी प्रॉफिटेबल है लोग। जिन लोगों के पास टाइटन जैसा कंपनी है, फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग कंपनी, पाँच साल पहले भी वो भी आज प्रॉफिटेबल है। तो शॉर्ट टर्म में अगर आप लोगों ने अभी अभी निवेश किया है, मुझे समझ में आता है बारह सौ ग्यारह सौ के यहाँ पे, तो इट्स ओके फाइन, ऐसी चीज़ें होती रहती, बट इसको लॉस में निकालना मुझे ऐसा गलत लगता है। एंड इसलिए मैंने कहा है कि आप लोगों ने कसम खानी चाहिए कि ऐसे शेयर लॉस में निकालना ये बहुत ही गलत चीज़ हो सकती है। सो टाइटन ये बहुत ही फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग शेयर है एंड ऐसे शेयर से एग्जिट होना बेवकूफ़ी भी हो सकती है। उसके बाद और एक बड़ा share Larsen and Toubro, yes ये स्टॉक मैंने आप लोगों को बताया नहीं था। अभी हाल ही में बीच में मैंने 700 के आसपास बताया था, 900 पे मैंने कहा था कि अगर जिसको चाहिए प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों ने किया भी होगा, नहीं किया तो आज भी वो कर सकते हैं। 700 के आसपास की बाइंग थी। बट एल एन टी कुछ लोगों ने यहाँ पे बहुत ही हाई लेवल पे 1100, 1200, 1300, 1500 पे बहुत सारे लोगों ने खरीदवाया है, जो कि बिल्कुल गलत है। एल एन टी इतना हाई लेवल पे खरीदने वाला स्टॉक ही नहीं था। सबसे पहले मुझे हमेशा वो ओवर वैल्यू ही लगता था। आप मेरे पुराने किसी भी वीडियो को देख लेना, मैंने कभी भी एल एन टी को आप लोगों ने इतने हाई लेवल पे खरीदवाने के लिए सलाह नहीं दी है। मैं खुद बोलता था ये स्टॉक अगर तीन डिजिट में आ जाता है तब हम लोग सोचेंगे कि कंपनी खराब नहीं है, बट येस जो वैल्यू इसकी देखने को मिल रही है वो बहुत ही हाई लेवल पे। प्लस इनका जो बिजनेस मॉडल अगर हम लोग देखेंगे अलग-अलग सेक्टर में काम करती है, वो भी हम लोगों को फिलहाल यहाँ पे प्रेशर पे थोड़ा बहुत देखने को मिलता है। एंड प्लस ये तो कोरोना वायरस का इफेक्ट हुआ है, उसके वजह से ये स्टॉक तो आधा हो चुका है अपने ऑल टाइम हाई से।
तो बहुत सारे लोग यही पूछ रहे थे सर 1400 1500 की बाइंग है क्या एग्जिट हो जाए? देखिए 1400 1500 की बाइंग है एंड एल एन टी में एग्जिट होना लॉस में, ये बहुत ही गलत बात है। मैं बार बार कह रहा हूँ, गलती ये हो जाती कि आप लोग सारा का सारा पैसा एक ही टाइम पे लगा देते हो। किसी ने तो एल एन टी में एक ही टाइम पे 8 लाख रुपया लगा दिए, बहुत ही गलत बात है। 8 लाख रुपया एक ही टाइम पे, अगर आपके पास 8 लाख रुपया, अगर आप इसको एक एक लाख भी 8 बार निवेश करने के लिए आप छोड़ देते तो आपका अल्टीमेटली जो एवरेज प्राइस होता वो आज भी एल एन टी में 1000 के नीचे भी हो सकता था। तो ये गलती नहीं करनी है कि इतना बड़ा आप अमाउंट लगा देते हो। ये समझ में आता है कि लैक ऑफ नॉलेज एंड ज़्यादा पैसा छोटी स्पैम में कमाने का क्विकली, ये बहुत ही गलत अप्रोच होता है। सो वापस कहना चाहूँगा कि एल एन टी ये एक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग शेयर ज़रूर है, बट येस इसमें लॉस बुक करना ये गलत बात हो सकती है, ऐसा मुझे लगता है। फाइनल डिसीजन मैं आप ही के ऊपर छोड़ूंगा, आप चाहो तो आप लोग लॉस बुक कर सकते हो, बट मैं आपकी जगह पे होता तो एल एन टी को मैं लॉस में तो बुक नहीं करता, मैं इसको लंबी अवधि तक यहाँ पे छोड़ देता। सो एल एन टी फंडामेंटली बहुत ही स्ट्रॉन्ग शेयर है, एल एन टी में लॉस होना ये बहुत ही गलत बात है, ऐसा मुझे लगता है। उसके बाद थर्ड शेयर मैरिको, यस मैरिको भी ये कंपनी भी बहुत ही गजब की है। बीच में मैरिको ने तकलीफ दी थी क्योंकि सारा मार्केट नॉर्मल था एंड ये शेयर नीचे जा रहा था, बट अभी मैरिको के शेयर होल्डर को थोड़ा सा दिलासा लग रहा है क्योंकि सारे शेयर इतने जोर से गिर रहे हैं, बट मैरिको अभी भी 300 के आसपास ही है। मतलब अगर इसका आपको हाई भी देखना है ना तो 400 के आसपास है एंड स्टॉक चल रहा है 300 के यहाँ पे, सिर्फ 100 पॉइंट्स की गिरावट। तो अभी जाके उनको थोड़ी सी राहत मिले, जहाँ पे बाकी स्टॉक के हिसाब से मैरिको तो आज हम लोग को डेढ़ सौ, सौ रुपये के आसपास देखना चाहिए था अगर बाकी स्टॉक जैसे गिरते वैसे। तो ऐसा स्टॉक ने आप लोगों को सपोर्ट दिया है, तो मुझे ऐसा लगता है मैरिको एक खराब स्टॉक नहीं है, आप चाहो तो यहाँ पे होल्ड कर सकते हो। और अगर इसका आप चार्ट पैटर्न भी देखोगे यहाँ पे एक साल का चार्ट पैटर्न, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे मैक्स टू मैक्स 400 के आसपास वाला स्टॉक अभी 300, मतलब सिर्फ 100 रुपये की गिरावट से अगर आप एग्जिट होना चाहते हो तो मुझे ऐसा लगता है कि आप गलत डिसीजन ले रहे हो, ये ऐसा मुझे लगता है। स्टॉक तो खराब नहीं है, बट येस ये लॉस में निकलने वाला स्टॉक नहीं है। 5 साल पहले जिन लोगों ने भी खरीदा है वो आज भी प्रॉफिटेबल है। सो ये प्रॉब्लम जो क्वेश्चंस के आ रहे हैं वो इन्हीं लोगों से है जिन्होंने अभी अभी निवेश किया है एंड ये सारी चीज़ें उनको झेलनी पड़ रही है। सो कंपनी बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, कंपनी अच्छा खासा परफॉर्मेंस देने वाली है। पैराशूट ऑयल बेस्ट एग्जाम्पल है, जो कि आप में बहुत सारे लोग मैक्सिमम सुनने वाले जो व्यूवर्स है 90% लोग ऑयल ये अप्लाई ही करते हैं। सो ऐसी ये कंपनी है, तो आप चाहो तो इस कंपनी में एग्जिट हो सकते हो, मैं आपको रोकूंगा नहीं, बट मुझे ऐसा लगता है इन शेयर्स को बेचना ये गलती हो सकती है। उसके बाद हैवेल्स इंडिया, हैवेल्स इंडिया भी बहुत ही गजब का स्टॉक है। इनफैक्ट ये एफ एन ओ में मेरा खुद का पर्सनली फेवरेट स्टॉक है, टाटा मोटर्स, हैवेल्स इंडिया। उसके बाद अगर बैंक निफ्टी, ये एफ एन ओ में बहुत ही मतलब जो वॉलेटिलिटी हम लोगों को देखने को मिलती है बहुत ही अच्छी खासी देखने को मिलती है। सो हैवेल्स इंडिया भी अगर आप देखोगे 5 साल का चार्ट पैटर्न, कोई दिक्कत नहीं है। सो ये दिक्कत किन लोगों को है जिन्होंने अभी अभी यहाँ पे निवेश किया है उन लोगों को यहाँ पे दिक्कत है। तो चलिए एक साल का यहाँ पे परफॉर्मेंस देख लेते हैं।
तो आप देख सकते हैं एक साल का चार्ट पैटर्न ओपन हो गया, तो मैं रफली कैलकुलेट कर लेता हूँ कितनी गिरावट है। Thirty percent, thirty two percent के आसपास की गिरावट है, जो कि अभी हम लोगों को हर एक बड़े शेयर में देखने को मिल रही है। सो 32% तक की गिरावट मुझे अभी भी लगता है ठीक ठाक ही है, तो कंपनी खराब नहीं है कि अगर आप पूछ रहे हो कि लॉस में निकाल दूँ, मुझे ऐसा नहीं लगता कि आप लोगों ने इसको लॉस में निकालना चाहिए। कंपनी बहुत ही अच्छी है, हैवेल्स इंडिया लॉन्ग टर्म के हिसाब से बहुत बढ़िया है। अगर आप इसका चार्ट पैटर्न भी देखोगे बहुत लंबे समय का, वो भी अच्छा है। हालांकि ये जो नीचे आते हुए हम लोगों को माउंटेन शेप देखने को मिल रहा है, ये जस्ट बिकॉज ऑफ ना कोरोना वायरस का इंपैक्ट की वजह से देखने को मिल रहा है, वरना शेयर बहुत बढ़िया है। सो जो लोग भी पूछ रहे थे क्या हैवेल्स इंडिया एग्जिट करके बजाज इलेक्ट्रिकल को शिफ्ट कर दूँ, तो मुझे ऐसा लगता है कि बजाज इलेक्ट्रिकल अगर आपके पास रहेगा तो मैं हैवेल्स इंडिया को शिफ्ट होने के लिए आपको सलाह दूंगा। फाइनल डिसीजन आपका है, आप चाहो तो यहाँ पे हैवेल्स इंडिया को भी बेच के चल सकते हो। उसके बाद एक स्टॉक है जो कि मैंने आप लोगों को कभी भी रिकमेंड नहीं किया, Godrej consumer product. FMCG sector का अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही गजब के चल रहा है एफएमसीजी सेक्टर, बट ये अगर हम लोग स्टॉक देख लेते तो अच्छा खासा कॉन्ट्रीब्यूशन नहीं दे रहा है। सो ये स्टॉक को तो मैंने आप लोगों को ऑलरेडी कहा था, मना किया था कि ये तो खरीदना ही नहीं है, तो मेरे व्यूअर्स को तो मैंने तो बचा लिया, बट जिन लोगों ने भी यहाँ पे खरीद लिया है तो मुझे ऐसा लगता है कि लॉस बुक करना इस स्टॉक में भी एक गलत बात हो सकती है। 5 साल का चार्ट पैटर्न ये भी स्टॉक बता रहा है कि अच्छा है, बट येस कि एक बात तो ज़रूर है कि एफएमसीजी सेक्टर जब इतना अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा था as compare to the other sector, तब फिर भी ये स्टॉक अच्छा खासा परफॉर्मेंस नहीं दे रहा है, तो ये एक लंबी अवधि के लिए चिंताजनक बात ज़रूर साबित हो सकती है। सो जो लोग पूछ रहे थे गोदरेज कंज्यूमर में क्या हम लोग लॉस बुक कर ले, तो मुझे ऐसा लगता है लॉस बुक तो नहीं करना चाहिए, बट आप लोगों ने थोड़ा यहाँ पे हाई लेवल पे अगर वो आ जाता है तब निकल जाते हैं तो ठीक रहेगा। 500 के आसपास अभी बहुत गिरावट यहाँ पे हो चुकी है। सो कंपनी बुरी तो नहीं है, बट फिलहाल की सिचुएशन में ज़्यादा सपोर्ट नहीं दे रही, तो ये भी चीज़ आप लोगों ने ध्यान में रखनी चाहिए। उसके बाद विप्रो लिमिटेड, बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या खराब स्टॉक है। विप्रो ये एक ऐसा स्टॉक है जो कि बोनस के ऊपर चलता है। यहाँ पे अगर आप सोचोगे, मैंने इससे पहले भी कहा है कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि क्या फेक बता रहे कि विप्रो 100 करोड़ कैसे हो सकेगा। अगर 100 करोड़ बनते हैं स्टॉक मार्केट में तो एमआरएफ जैसे स्टॉक में होंगे, आयशर मोटर में होंगे। विप्रो जो 200-300 के आसपास चलता है उसमें 100 करोड़ कैसे बनते हैं। तो वापस यही बताना चाहूँगा, ये स्टॉक तो बोनस वालों के लिए है, जो लोग पेशेंस के साथ होल्ड करना चाहते हैं उन्हीं लोगों के लिए स्टॉक बना हुआ है। जो लोग बहुत पुराने शेयर होल्डर हैं उनके लिए स्टॉक है। अगर आपको लगता है ये 700-800 जाएगा तो ऐसे नहीं जाता ये स्टॉक, ये बहुत ही धीमे चलता है एंड बोनस देता है, एंड वो डिपेंड करता है कंपनी के ऊपर, बहुत तगड़े रिजर्व्स है। सो इस स्टॉक को भी लॉस में निकालना मुझे लाजमी नहीं लगता है, फाइनल डिसीजन आप ही के ऊपर रहेगा। उसके बाद आईटीसी, यस आईटीसी में बीच में हम लोग को प्रॉब्लम देखने को जरूर मिला है क्योंकि इनका मेन बिजनेस टैबेको से रिलेटेड है। बट जिन लोगों ने अभी अभी बाइंग की है, बहुत सारे लोग पूछते हैं सर हम लोगों ने 220 में बाइंग की है, 200 में बाइंग की है, क्या एग्जिट हो जाए? सो इतने नज़दीक हो तो स्टॉक चल रहा है, इतने छोटे से स्पैम में अगर आप एग्जिट होना चाहते हो वो भी आईटीसी जैसा स्टॉक, तो गलत साबित हो सकता है। थोड़ी देर के बाद हम लोग को वापस ये स्टॉक आपके ओरिजिनल लेवल पे आते हुए देखने को मिल सकता है। सो आईटीसी मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने यहाँ पे फिलहाल होल्ड ही रखना चाहिए। मैं वापस कह रहा हूँ, ये स्टॉक जो जितने मैंने आप लोगों को लिस्ट में बता दिए, यहाँ पे मैं कोई फ्रेश बाइंग करने के लिए नहीं कह रहा हूँ, ये जो पुराने शेयर होल्डर है उनको मैं बता रहा हूँ कि ये स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, अच्छे है।
चलने के लिए कभी-कभी देर हो जाती है, बट इसका अर्थ ये नहीं कि आप लॉस लेके चल जाओ। कल का ये एग्जाम्पल देख लो, नवीन स्टॉक जो था, नवीन फ्लोरिन लिमिटेड, केमिकल सेक्टर से जुड़ा हुआ, बहुत टाइम लगा, एक दो महीने लगा। जो ओरिजिनल प्राइस मेरी बाइंग की हुई थी उससे नीचे ही चल रहा था, चौदह सौ वन फोर फाइव फोर पे कुछ तो बाइंग की थी, उसके बाद हज़ार तक आया था। दो महीना हो गया, कुछ लेवल्स ही नहीं आ रहे थे। अगर आज के लेवल देखोगे तो सोलह सौ के पार हो चुका है। तो यही होता है कि पेशेंस चाहिए। अगर आपको लगता है कि दो से तीन दिन में आप हीरो बनोगे तो ऐसा नहीं होगा। सो पेशेंस के साथ होल्ड करना पड़ता है। सो इसलिए ये वीडियो मैंने बनाया कि जो आप लोग ये स्टॉक पूछ रहे थे फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है, एंड मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों ने इन स्टॉक में लॉस में एग्जिट नहीं होना चाहिए। प्रॉफिट में अगर आप हो तो आप चाहो तो एग्जिट कर सकते हो, वो तो आपकी मर्जी है, बट लॉस में एग्जिट होना ये एक गलत डिसीजन साबित हो सकता है। सो आई होप आशा करता है वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। So that's it, thank you very much, we will be meeting in our next video. तब तक के लिए बाय बाय।